सबसे पहले तुम्हें लोग सभा के जितने भी डूली एड़ेक्टेड मेंबर्स हैं, सबको अपनी तरफ से हारदिक बढ़ाई देता हूँ और अन्निस सभी को अपनी तरफ से इस उसर पर हारदिक शुक्तामनाई देता हूँ साथियों आप सबको जानकारी है कि आज हम भारती जन्ता पार्टी के संसदी दल के नेता वा यंडिये संसदी दल के नेता वा लोग सभा में नेता के चैन के लिए यहां पर हम सब एकत्रित हैं मैं समझता हूँ कि मोदी जी का नाम इन सारे पदों के लिए सबसे योग उफयोग और सरवता हूँ और साथियों यह बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि मंत्र मंडल में उनके सहयोगी के रूप में उनकी कारे शमता उनकी कारे कुछलता दूरदर्शिता प्रामणिक्ता को मैंने प्रत्यक्ष देखा है और क्यों मैंने ही नहीं देखा है बलकि समस्त देश्वासियों नेशी देखा है हम सब के लिए प्रसंद्था का विश्य है कि यंडिये की सरकार ने दस वर्सों में उनके नेत्रत में देश की जो सेवा की है उसकी भारत पही नहीं बलकि कि दुनिया के दूसरे देशों में भी उसकी प्रसंद्था हो रही है हम सब को जस्तों भाग्य प्राप्त हुआ है कि तीसरी बार हम लोगों की यंडिये की सरकार बनने जा रही है साथियों 1962 के बाद पहली बार कोई राजनेता लगातार तीसरी बार भारत का प्रधानमंत्री बनने जा रहा है यहां तक मेरी जानकारी है मित्रों लोगतांत्रिक देशों में पूरे विश्यों में तीसरी बार यह अवसर की किसी को प्राप्त हो रहे है तो हमारी यंडिये को यह उसर प्राप्त कि और साथियों हम लोग सोभाग्य साली है कि मोदी जी जैसा है एक जन कल्यान का रही है और संबेदन सील प्रधानमंत्री हम लोगों को मिलने जा रहा है इनकी देत्र तुश्मता इनकी कारेकुसलता इनका वीजन इसके कारण मैं मानता हूं कि हमारे यंडिये परिवार में भी व्रिद्धी हुई है हम सबकी पहचान गठवंधन धर्म का निर्वाह करने वाले एक ऐसे परिवार के रूप में हुई है और यह सिलसला जबादनी अटल्वी हारिवाज पेईजी भारत की प्रधानमंत्री थे उसी समय से प्रारंबभ हुआ है और मैं अस्पश्ट कर देना चाहता हूं एलाइंस गठवंधन यह हमारे लिए कंपल्सन नहीं है बलकि हमारा यह कमिटमेंट हमें भारत को ही एक सक्षम संब्रिद विक्सित स्वाजिमानी और ससक्त राफ्ट के रूप में आगे ले जाना है और मैं कह सकता हूं कि पिछले दस वर्सों में मोडी जीके नित्रत में भारत की दशा दिशा मनो दशा में एक क्राम्तिकारी परिवर्तन आया और साथियों पिछले दस वर्सों में आज देश इस दोर में पहुंच गया है जहां देश ही नहीं सारी दुनिया को यह भरोसा हो गया है भारत देश विक्सित होने के साथ समुचे विस्व को नेत्रित और नई दिशा देने का सामर्थ रखता है और साथियों आज देश अपने आपको दसकों के लिए नहीं बलकि सरीयों के लिए मजबूत बनाने की दिशा में अद्रसर हो चुआ है और बैमानता हूँ कि इस काम को और अधिक गति देने के लिए मोदी जी से बहतर और कोई दूसरा नाम नहीं हो दबता है इसलिए इसलिए भारतिय जनतापार्टी के संसदीय दल के देता यो हम यंडिये के संसदीय दल के नेता और लोग सभा के नेता के रूप में मानि नरंद्र बोडी जी के नाम का प्रस्ताव करदा इस कारवाई को आगे बढाते वे मैं हमारी पार्टी के वरिष्टनेता देशके गह मंत्री मानि आमित्चाज़। कि प्रस्ताओं का अनुमोधन करें आगा कि साथियों सभी को ग्रदय पुरुवक पुना लोग सवा में जीत कराने के लिए बहुत मन से बढ़ाई अभी अभी देश के रक्सामंत्री जी ने लोग सबा सदन के नेता भारते जनता पार्टी संसद्य दल के नेता और एंडिय संसद्य दल के नेता के रूप